हेलो एवरीवन, सभी साथियों को नमस्कार। इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक स्टडी चैनल में आप लोगों का स्वागत है। तो आज की जो हमारी क्लास है इसमें हम अच्छे से बात करेंगे कि रेलवे लोको पायलट और टेक्नीशियन अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो जीरो से हाई लेवल का हम ये मैथ स्टार्ट कर रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। इसमें ऐसा कुछ नहीं होगा। देखिए सबसे पहले देखो आपको हमारा क्या करना पड़ेगा, आपको रोजाना हमारी एक वीडियो देखनी पड़ेगी। रोजाना कहने का मतलब ये है, अगर आप अच्छे से, यानी हम क्लास 1 से स्टार्ट करेंगे और हो सकता है क्लास 20 भी हो जाए, क्लास 25 भी हो जाए, किसकी, ratio एंड proportion की, यानी जीरो से हाई लेवल की। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो, ये हमने पेड कोर्स लिया, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कराएंगे और बहुत ही बेहतरीन तरीके से। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर अपलोड करेंगे, टेलीग्राम लिंक है जो इसी वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और हाँ दोस्तों, अगर आप टेस्ट सीरीज लगाना चाहते हो, अच्छी सी एक रेलवे लोको पायलट की टेस्ट सीरीज लगाना चाहते हो, तो यूट्यूब प्ले स्टोर पर आप सर्च करें Big Booster, इस तरीके से एक लोगो आएगा, उसको आप डाउनलोड करेंगे, वहां से टेस्ट सीरीज हमारी तरफ से आप बेनिफिट पा सकते हो, जिसमें सिवा 10 कोड यूज करके। ठीक है, चलिए अब ratio proportion क्लास स्टार्ट करेंगे। कुछ हमने स्लाइडें बनाई हैं, मैं आपको दिखा दे रहा हूं। क्लास मतलब कि आज हमारी जो क्लास होगी वो बेसिक से होगी, बिल्कुल जीरो लेवल से। मैंने जो नोट्स बनाए हैं वो अभी आपको क्या, जो बेसिक बेसिक चीजें हैं वो आज मैंने प्रस्तुत इसमें की हैं। उसके बाद हमारी जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें हम क्वेश्चंस स्टार्ट करेंगे। ठीक है, आज आप लोग क्या करें, एक अच्छा सा एक कॉपी ले लें, उसमें इन क्वेश्चन को अपनी कॉपी में नोट डाउन करें, क्योंकि अगर आप ये क्लास नहीं करते हो तो जो हमारा टाइप 1 करवाएंगे वो आपको समझ में नहीं आएगा। ठीक है, तो टाइप 1 समझने के लिए आपको यही करना पड़ेगा, पहले ये बेसिक क्लास करनी पड़ेगी, उसके बाद टाइप 1 आपको समझ में आएगा। तो सभी साथियों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, इस वीडियो को अपने हर एक दोस्त तक जरूर शेयर करना। अगर आप यूट्यूब पे करोगे तो मैं फिर कह रहा हूँ, ratio proportion की ज्यादा से ज्यादा 5-6 क्लासें करवाएंगे, खत्म करवा देंगे, लेकिन मैं आपको पूरा ratio करवाएंगे फाउंडेशन के हिसाब से ये क्लास स्टार्ट किया। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन यानी कि हम कह सकते हैं जो पहला हमारा लेवल है बिल्कुल बेसिक से है। तो सभी साथियों से मैं यही रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, पहले कॉपी एक कलम बना ले और बैठ जाएं अच्छे से, फिर हम स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन अपनी कॉपी में फटाफट नोट डाउन करिए, सभी लोग कॉपी पर नोट डाउन करेंगे। ठीक है, चलिए पहला अपनी कॉपी पर नोट डाउन ये कर लें, अनुपात 2 और, मतलब कि जो अनुपात 2 और केवल 2 राशियों के बीच के संबंध को दर्शाता है। और यह संबंध मतलब क्या है, यह संबंध यह दर्शाता है कि पहली राशि दूसरी का कितना गुना है, ये है। ठीक है, कैसे होगा देखो, अब मैं आपको बताता हूं।
जैसे कि एग्जाम्पल में हम कहने का मतलब ये है, जैसे कि हमारा एग्जाम्पल हम ले लेते हैं पहले, यहाँ पर एग्जाम्पल में ले लेंगे क्या, जैसे कि कुछ भी ले सकते हैं, जैसे कि 3:2 है, 3:2 है, या हम कह सकते हैं क्या, या हम कह सकते हैं 7:35 है, या हम कह सकते हैं क्या 1:5 है। तो ये संख्या क्या बताती है, उसने क्या बोला, 2:2 और 2 केवल दो राशियों के बीच यह संबंध दर्शाता है कि पहली राशि कितना एक दूसरे से गुना है। ठीक है, तो ऐसे करके आप एक स्लाइड बनाएं और इनको क्या करें अपने कॉपी में इसी तरीके से आज पहली क्लास इसी तरीके से आप लोग क्या करेंगे, नोट डाउन करेंगे। ठीक है, ये बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल समझ जाना। क्वेश्चन में क्या बोला था, जैसे कि दो केवल दो और केवल दो राशियों के बीच के संबंध को दर्शाया जाता है, उनके दर्शाने के लिए हम इस तरीके से इस कंडीशन में लिखते हैं। ठीक है, तो सभी लोग जल्दी से नोट डाउन कर लें और जिसको स्क्रीनशॉट करना है वो लोग स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर आपको लेके चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड ये देखिए, ए अनुपात बी को ए अनुपात बी, या तो हम कह सकते हैं, यानी कि जब हम कोई पूछा जाए ए अनुपात बी को कैसे लिखेंगे, तो आप किस तरीके से लिख सकते हो, आप ए अनुपात बी को इस तरीके से भी लिख सकते हो, या हम कह सकते हैं कि ए अनुपात बी को किसमें, इस फॉर्मेट में भी लिख सकते हैं, ए अपॉन बी के भी रूप में लिख सकते हैं। जैसे कोई संख्या है, जैसे कि कोई संख्या है 3:2, तो ये क्या हो गया, वही तो हो गया, ये वाला क्या हो गया, ए अनुपात बी था, तो इसको हमने गिनती में लिख दिया 3:2। ठीक है, अगर हम क्या करेंगे इसको, और उसने अथवा में बोला था ए अपॉन बी के रूप में, तो ए अपॉन बी के रूप में मतलब कि कैसे कर देंगे, हम कर देंगे 3/2, ऐसे भी हम लिख सकते हैं। ठीक है, किसके, समानुपात समानुपात, जैसा उसने बोला बस सेम टू सेम हमें ऐसा करना। तो इन बेसिक चीजों को आप पहले सीखें, फिर इसके बाद जब नेक्स्ट क्वेश्चन जब हम करवाएंगे ना टाइप बन के, तो आप उनको धुआं उड़ाओगे। पहले आप बेसिक अच्छे से पढ़िए और पूरा मैथ कवर करिए, फिर उसके बाद चाहे RS Agarwal हो, चाहे हमारी यूथ की बुक हो, वो आप आसानी से कर सकते हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे हमारा है ए अनुपात बी अनुपात सी में यदि पहली राशि को AX लिखा जाए तो दूसरी तथा तीसरी राशि को भी क्रमशः BX तथा CX लिखना होगा। जैसे कि कहने का मतलब ये है, एग्जाम्पल से मैं आपको समझाता हूँ। एग्जाम्पल पे आप लिख सकते हो यहाँ पर कैसे, देखिए जैसे कि 3 है, 3:4, ठीक है, 3:4 अनुपात 5, ठीक है, ये समझ गए। अब इसको हमने, उसने क्या बोला, AX मतलब कि AX BX CX के रूप में लिखा जाता है। कब लिखा जाता है, जब A अनुपात B अनुपात C में यदि पहली राशि को AX लिखा जाए तो दूसरी तथा तीसरी राशि को BX तथा CX लिखना होगा। कैसे लिखना होगा, जैसे 3x है, अब 3x में हम क्या कर देंगे, 3x में कुछ नहीं, वो 3 दिया हुआ है, अब 3 में क्या कर देंगे, 3 में हम ये कर देंगे 3x, ठीक है, 3x हो जाएगा। अब उसने 4 दिया तो 4 में क्या कर देंगे, तो 4 को भी हम 4x लिखेंगे। अब उसने बोला 4x जब 5 को कैसे लिखेंगे, तो 5 को भी हम 5x लिख देंगे। ये हमारा इस तरीके से लिखेंगे। ठीक है, सभी साथियों को समझ में आ रहा होगा, किसी भी साथी को किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। इन बेसिक चीजों को जो अपनी कॉपी में नोट डाउन करोगे, एक बार रिपीट करोगे तो आपको जरूर इसका बेनिफिट मिलेगा। ठीक है, जिसको स्क्रीनशॉट करना फटाक से स्क्रीनशॉट कर ले, और जिसको लिखना था साथ साथ में वो लिख लिया होगा। ठीक है, चलिए आपको नेक्स्ट स्लाइड पर लेके चलते हैं। देखिए ये स्लाइड जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये ऊपर वाला जो पॉइंट है ना, ये वाला पॉइंट आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए है कि अपनी कॉपी में जल्दी से फटाफट लिखिए, जल्दी सभी लोग लिखेंगे। अनुपात संबंधित प्रश्नों में अनुपात प्रकट करते समय ध्यान देना है कि जिस राशि के साथ अथवा जिस राशि के मतलब जिस राशि के साथ का, समझ रहे, एक बात मैं बता दूं, कोई भी राशि है जिसके साथ का अथवा से यानी कि से लगा रहे उसे हर और दूसरे का अंश मानते हैं। जैसे कि का या सा से लगा होगा, मैं अभी बताऊंगा आपको, क्वेश्चन में समझाऊंगा। अगर लगा है तो उसे हर मानेंगे, उसे कहाँ करेंगे, हर मानेंगे, यानी उसको नीचे लिखेंगे, और जो संख्या नहीं है उसको हम कहाँ लिखेंगे, उसे हम अंश में लिखेंगे। अभी मैं आपको पूरा अच्छे से समझा दूं, पहले इस बात को अपने कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए कि जब भी अनुपात संबंधित प्रश्नों में अनुपात प्रकट करते हैं उस समय ध्यान देना होगा, हमें ध्यान देना चाहिए कि जिस राशि के साथ का लगा होगा अथवा से लगा होगा उसे हर मानेंगे, और जो नहीं लगा होगा उसे हम अंश मानेंगे। ठीक है, चलिए जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूं, ये देखिए क्वेश्चन, जल्दी सभी लोग कॉपी में भी नोट डाउन करेंगे। किसी छात्रावास में लड़कों की संख्या लड़कों की संख्या लड़कियों की कुल संख्या का 5/7 गुना है, तो लड़कों एवं लड़कियों का अनुपात क्या हुआ। जैसे क्या बोला था मैंने, का अथवा से लगाओ। तो यहां पर आप सबसे पहले देखें, किसी छात्रावास में लड़कों की संख्या लड़कियों की आ गया ना, लड़कियों की कुल संख्या का, तो लड़कियों में लग गया ना कुल संख्या का, लड़कियों में लग गया ना, कहां पर, यहां पर देखिए ना, ये देखिए इतना पूरा लड़कियों की संख्या में लग गया, लड़कियों की कुल संख्या का, तो लड़कियों में लग गया। अब लड़कियों में जब लगा होगा उसको हम क्या मानेंगे, उसे मानेंगे हम क्या, हर मानेंगे। क्या मानेंगे उसे, उसे हम हर मानेंगे, और जिसमें नहीं लगा उसे हम अंश मानेंगे। कैसे, जैसे कि एग्जाम्पल में हम ले लेंगे, बॉयज को बी से संबंधित कर ले रहे और गर्ल यानी लड़की को हम जी से संबंधित कर लेंगे। ठीक है, तो 5:7, मैंने क्या बोला था, अगर जिसी में भी का या से लगा होगा उसे हम हर मानेंगे। तो यहाँ पर 7 क्या मान लिया, इसको हर मान लिया, ये हमारी अंश हो जाएगी, इसलिए 5:7 हो जाएगा। सभी लोग इस तरीके से ही कॉपी में नोट डाउन करेंगे अपने, ठीक है, सभी लोग। ठीक है, चलिए आगे हम आपको लेके चलते हैं।
सभी लोग जल्दी से जिसको स्क्रीनशॉट करना है कर लीजिए और इन चीज़ों को, छोटी छोटी चीज़ों को आप अपनी कॉपी में नोट डाउन करें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट स्लाइड पे आपको लेके चलते हैं। ये बहुत ही मेहनत से आप लोगों के लिए मैंने बेसिक से स्टार्ट किया है, काफ़ी दिन से सोच रहा था, काफ़ी लोग कमेंट कर रहे थे नहीं सर स्टार्ट नहीं कर रहे, तो मैंने कर दी है क्लास, ठीक है। शेयर जरूर करना अगर आप नेक्स्ट क्लास चाहते हो, आप लोगों की सपोर्ट से ही ये क्लास चलेगी, ठीक है। जब मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहा हूँ तो आपका फर्ज इतना ही बनेगा कि आप लोग बस सपोर्ट करें और कुछ नहीं, ठीक है। चलिए ये जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए इसको अपनी कॉपी में। किसी विद्यालय में लड़कियों की संख्या कुल विद्यार्थियों की संख्या का 8/23 गुना हो जाता है, तो लड़के और लड़कियों का अनुपात क्या होगा? सभी लोग अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लें फटाफट। उसने क्या पूछा, लड़के और लड़कियों, यानी हम पहले तो संबंधित कर देते हैं। लड़के को क्या करेंगे, बी लिख लेंगे बॉयज, गर्ल्स लिख ले रहे इंग्लिश में, ठीक है। चलिए ऐसे इस तरीके आप भी लिख लो। उसने क्या बोला, किसी विद्यालय में लड़कियों की संख्या कुल विद्यार्थियों की संख्या का, अब किसका आ गया, कुल विद्यार्थी मतलब कि टोटल विद्यार्थियों का। थोड़ा सा मैं आपको बता दे रहा हूं, ये जो है ना, ये 8/23 जो है ये, अब इसमें क्या बोला, इसमें ये बोला कि जो लड़कियां हैं वो कितनी हैं, यानी ये तो हमारा क्या हो गया, ये नीचे वाला क्या हो जाएगा, नीचे वाला जो हो जाएगा हमारा वो हो जाएगा टोटल, यानी कि पूरे विद्यार्थी कितने हैं, 23। अब 23 विद्यार्थियों में क्या है कि जो 8 लड़कियां हैं, कितनी, 8 तो लड़कियां, अब बचे कितने, तो आप क्या करेंगे, 23 में से 8 घटा देंगे। जब 23 में से आप 8 घटाओगे तो कितना आ जाएगा, आप बोलेंगे सर यहाँ पर 15 बचेगा। क्या बचेगा, 15 बचेगा। देखो ये तो हमारा क्या था, का, कहाँ पर का लगा, देखिए ये देखिए किसी भी कुल विद्यार्थियों का, ये देखिए यहाँ पर कुल विद्यार्थियों संख्या का 23 बटे वो 8/23 गुना है। ये जब ये लग गया तो ये क्या हो जाएगा, ये 23 जो हो जाएगा वो हमारा हर हो जाएगा, 8 जो हो जाएगा हमारा अंश हो जाएगा। अब उसने ये बोला लड़के और लड़कियों का अनुपात क्या हुआ, जब 8 लड़कियां हैं तो लड़के कितने बचे, 15 बचे ना, तो लड़के कितने, 15, तो यहाँ पर कितने हो जाएंगे लड़के, लड़के यहाँ पर 15 हो जाएंगे, लड़के कितने और लड़कियां कितनी हैं, लड़कियां 8 है। इस तरीके से हमारा हो जाएगा। सभी साथियों का समझ में आ गया होगा, किसी भी साथी का कोई भी इसमें दिक्कत नहीं होगी, उम्मीद यही करूंगा। अपनी तरफ से मैं पूरा 100% करने की कोशिश करूंगा, और आपका अगर कोई भी डाउट रहता है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट कर दें और इस वीडियो को शेयर जरूर करना है, ठीक है। चलिए अगर आप फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, चलिए सभी लोगों को जल्दी से स्क्रीनशॉट जिसको करना है वो स्क्रीनशॉट करिए, और आपको सेम टू सेम आपको ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर अपलोड कर दी जाएगी, ठीक है। चलिए ये रहा। अब बताइए किसी टोकरी में, देखो छोटे छोटे क्वेश्चन करोगे ना तो आपको इजी लगते जाएगा, जैसे मैं आगे बढ़ूंगा आपको इजी इजी लगते चले जाएंगे। किसी टोकरी में आम और संतरे हैं, तो हमें नहीं मालूम एक किसी टोकरी उसमें आम संतरे हैं, संतरों की संख्या टोकरी में उपस्थित कुल फलों की संख्या जो है वो कितनी है, हम बोले 5/11 गुना है। तो आम और संतरे का उसमें अनुपात पूछा है, तो जब आम को क्या कर लेंगे, आम ही लिख ले रहे, चलो आम ही लिख दे रहे, आम और संतरे, ठीक है, आम और संतरे का उसने अनुपात पूछा है, ठीक है। जब आम और संतरे का उसने अनुभव पूछा है तो हमें क्या करना, सबसे पहले हमें लिखना है यहाँ पर 5/11, 5/11 है। अब 5/11 में उसने क्या बोला, हमने क्या बोला, जिसमें भी का से लगा हो वो हर रहेगा, तो हर हमारा सीधी सी बात है 11, 11 जी हमारे क्या है, ये आप बोलेंगे सर ये टोकरी है, टोकरी मतलब टोटल, टोटल हमारे फल कितने हैं 11 हैं, ठीक है, टी से हम संबंधित कर देते हैं, तो ये क्या है टी, यानी टोटल हमारे फल 11 हैं, जिसमें से क्या बोला संतरों की संख्या कितनी है 5 है। जब संतरों की संख्या 5 है तो हमारे आम की संख्या कितनी हो जाएगी, 6 हो जाएगी, सीधी सी बात है। तो अनुपात में लिख देंगे 6 कितने हो जाएंगे, 6 आम हो जाएंगे और 5 हमारे संतरे हो जाएंगे, ठीक है। चलिए इसमें भी समझाने में कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलिए सभी तो जिसको स्क्रीनशॉट करना वो स्क्रीनशॉट कर लीजिए, जिसको भी अपनी कॉपी में नोट डाउन करना है वो अपनी कॉपी में नोट डाउन भी करते चले, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर आपको लेके चलते हैं। एक टोकरी में सड़े फलों की संख्या कुल फलों का 7/11 गुना है, तो अच्छे फल और सड़े फल का अनुपात क्या हुआ। अच्छे फल मतलब, ठीक है, चलिए तो आप लोग जल्दी से करें। तो हम क्या करेंगे, अच्छे फल को कर दे रहे एफ से संबंधित, एफ लिख देना, और सड़े हुए को एस से कर देंगे, ठीक है। चलिए एक टोकरी में सड़े फलों की संख्या कुल फलों का 7/11 है, तो यहाँ पर हम लिख लेंगे 7/11। 7/11 मतलब कुल संख्या का लग गया तो का क्या हो जाएगा, ये हमारा 11 जो हो जाएगा 11। आप लोग क्या बोलोगे, आप लोग बोलोगे सर जो 7/11 है, जो 11 जो है वो हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा क्या हो जाएगा टोटल, ठीक है, ये तो हमारा टोटल है। लेकिन जब उसमें सड़े कितने हैं, सड़े हमारे 7 हैं, तो सड़े हम क्या कर देंगे, यहाँ पर लिख देंगे 7, ठीक है, अनुपात लगा देंगे। जब 7.5 है तो बचे कितने, आप बोलेंगे सब 11 में से जब 7 घटाएंगे तो कितना बचेगा 4, तो 4 यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो 7:4 ये इस तरीके से हमारा एक बन जाएगा, ठीक है। किसी भी प्रकार का किसी की कोई भी डाउट नहीं होगा। देखो स्लाइड है, आज पहली बार चला रहा हूँ, जब जिस पढ़ाता जाऊंगा लिखते जाऊंगा तो हमारा अभ्यास हो जाएगा इस पर लिखते लिखते, और अच्छे से आपको लिखते जाऊंगा, ठीक है। और मुझे नहीं लगता किसी भी प्रकार के किसी भाई का इसमें समझ में नहीं आ रहा होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर आपको लेके चलते हैं। स्क्रीनशॉट करना स्क्रीनशॉट कर लीजिए, और जिसने कॉपी में नोट डाउन करना होगा कॉपी नोट डाउन कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट स्लाइड, आप देखिए ये क्वेश्चन है, ए की आय ए की आय जो है ए तथा बी की कुल आय का 7/22 गुना है, तो ए व बी का अनुपात क्या होगा? क्या ये क्वेश्चन आप नहीं कर सकते हो? अब कैसे, उसने ये बोला ए तथा बी की कुल आय का, यानी कुल आय का, जब कुल लग गया मतलब टोटल, टोटल आय का, तो टोटल हमारा कितना हर में 22 है। तो उसने क्या बोला ए तथा बी की, तो सीधी सी बात है यार, देखिए कैसे, पहले तो हम लिख दे रहे 7/22, अब हम क्या करेंगे ए अनुपात बी, ठीक है, लिख लेंगे। जब एक बात बताइए हमें, क्या बात बताइए, ए तथा बी की कुल आय का, ए की आय इसने शुरू में बोला ए की आय, तो ए की आय इसमें कितना है, बोला आप बोलेंगे सर ए की आय 7 है, तो आप क्या करेंगे 22 में से 7 घटाओगे तो कितना बचेगा, 22 में से आप 7 घटाओगे तो 15 बचेगा। जब 15 बचेगा तो 7 हमारा यहाँ पर आ जाएगा, 15 हमारा यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, आ जाएगा। तो ए और बी, ए अनुपात बी आ जाएगा, यानी कितना 7 अनुपात 15, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आपको लेके चलते हैं, नेक्स्ट स्लाइड पर आपको लेके चलते हैं। चलिए किसी संख्या में, देखो ये बेसिक चीजें हैं, इन चीजों को अगर आप कॉपी में नोट डाउन नहीं करोगे, जब हम टाइप 1 से स्टार्ट करेंगे तो आपको दिक्कत आएगी, ठीक है। तो जिससे कि आप इनको देखोगे, रिवीजन करोगे तो आपको समझ में अच्छे से आएगा, ठीक है। चलिए चलो फटाफट इसको आप लोग कॉपी में नोट डाउन करिए। किसी संख्या में उसी संख्या का, किसी संख्या में उसी संख्या का 2/5 गुना जोड़ा जाए तो मूल संख्या और नई संख्या क्या होगी, ये हमें बताना है। चलिए बताइए सभी लोग, चलिए सभी लोग जल्दी बताइए। तो फटाफट हम क्या करेंगे, आप एक जल्दी से लिखिए, आप लोग लिखेंगे मूल संख्या अनुपात मूल संख्या और नई संख्या, ठीक है। चलिए अब उसने क्या बोला, उसने बोला 2/5, कितना बोला 2/5, मतलब कि किसी संख्या में, यानी कोई संख्या हमारी क्या है, मूल संख्या है। अब हम मूल संख्या जब दी हुई है हमारी कितनी मूल संख्या, अब मूल संख्या हमारी कितनी है तो मैं आपको वो भी बता दूं, ये हमारी मूल संख्या है, यानी कि एक हमारी संख्या है 5, इसमें हम कितना यही संख्या और इसी संख्या में हम कितना 2 जोड़ा जाए, जैसे 5 है, अब 5 में हम 2 जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, तो हमारी नई संख्या आ जाएगी। तो आप बोलेंगे सर 5 में जब 2 जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा 7, ये क्या आएगी 7, ये हमारी नई संख्या आ जाएगी। तो मूल संख्या कितनी है, तो आप बोलेंगे सर उसने क्या बोला था, किसी संख्या में उसी संख्या का लगा है तो ये क्या हो जाएगी, हर में रहेगी, तो यानी कि ये क्या है, ये देखिए यहाँ पर 5 हो जाएगा। अब इसने क्या बोला, दो संख्या जोड़नी है, तो 5 में जब 2 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 7 हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारी इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है। चलिए समझ आ गया सबको, कोई भी प्रकार का कोई भी डाउट नहीं रहा होगा, तो बिल्कुल आपको समझ में आया होगा, मैंने आपको बता दिया, ठीक है। चलिए फटाफट अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आपको, नेक्स्ट स्लाइड पर आपको लेके चलते हैं। जो उसने बोला बस सेम टू सेम वही कर रहे हैं, अभी हम अपनी तरफ से कुछ भी नहीं कर रहे हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए, किसी संख्या में इसी देखो किसी संख्या में या उसी संख्या का या इसी संख्या का किसी से कुछ भी हो जाए, ठीक है, 1/5 गुना घटाया जाए तो नई संख्या और मूल संख्या, बस सीधी सी बात है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर हम क्या करेंगे, मूल संख्या लिख लेंगे। उसने क्या बोला, एक मिनट, घटाया जाए किसी संख्या में इसी संख्या का 1/5, अच्छा 1/5 घटाया जाए तो नई संख्या तथा मूल संख्या क्या होगा, चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे मूल संख्या, और यहाँ पर क्या लिख लेंगे, ये हमारी हो जाएगी मूल संख्या, और यहाँ पर हमारी क्या हो जाएगी, यहाँ पर हो जाएगी हमारी नई संख्या। तो नई संख्या का और मूल संख्या का आपकी बार अनुपात इसमें पूछा गया। तो मूल संख्या हमारी कितनी है, तो आप बताएंगे सर जो मूल संख्या हमारी थी वो कितनी थी, यहाँ पर लिख देते हैं 1/5। तो जो हमारी मूल संख्या होती है उसमें क्या लिखा है, किसी संख्या का लग गया ना, किसी संख्या का, जो संख्या का लग गया वो हमारी हर में है, तो हर में है तो वो हमारी क्या जाएगी, मूल संख्या हो जाएगी। तो 5 ये जो है ना वो हमारी मूल संख्या है, तो भैया हम लिख लेंगे जैसे उसने बोला, यहाँ अनुपात लगा देंगे। उसने बोला कि गुना से घटाया जाए, अब 5 में से जब आप 1 घटाओगे तो कितना बचेगा, 4 बचेगा। जब 4 बचेगा तो ये हमारा अनुपात आ जाएगा 4:5। ठीक है, सभी लोगों को समझ में आ गया होगा, इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी आप लोगों का कोई भी डाउट नहीं रहेगा। ठीक है, चलिए स्क्रीनशॉट जिसको भी करना है स्क्रीनशॉट कर लीजिए, अपनी कॉपी में नोट डाउन करना है तो कॉपी में नोट डाउन भी आप कर सकते हो। ठीक है, चलिए आगे लेके चलते हैं। आगे हमारा क्वेश्चन ये कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है अनुपात संबंधित प्रश्नों में प्रत्येक राशि में समान संख्या से गुणा अथवा भाग कर सकते हैं, लेकिन जोड़ अथवा घटाव नहीं कर सकते हैं। ये बात ध्यान रखना है। जब भी हमारा कभी भी अनुपात दिया हो उसमें हम गुणा भाग कर सकते हैं, लेकिन उसमें जोड़ घटाव नहीं कर सकते। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ आप क्या कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है 2:3:4। अब ये हमारा अनुपात में दिया उसने, जो उसने बोला है जोड़ अथवा घटाव नहीं कर सकते हैं, इसमें हम जोड़ मतलब कुछ भी कर सकते हैं, गुणा और भाग कर सकते हैं, जैसे कि ये। ठीक है, तो आप जब गुणा करोगे तो यहाँ कितना हो जाएगा, 2 दूनी 4, और यहाँ कितना आ जाएगा 3 दूनी 6, यहाँ कितना आ जाएगा 8 आ जाएगा। ठीक है, इस ये है कहने का मतलब। ठीक है, चलिए सभी लोग को अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए, जिसको स्क्रीनशॉट करना है वो स्क्रीनशॉट कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट आपकी स्लाइड लेके चलते हैं। यदि अनुपात भिन्न के रूप में हो तो सर्वप्रथम हरों के लिए लासा के सभी राशियों से गुणा करते हैं। समझ गए मेरी बात को? जब भी आप लोगों को क्या आप लोगों को क्या होगा, एक संख्या दी जाएंगी जो भिन्न के रूप में होंगी, उनको हम क्या करेंगे, अनुपात समानुपात में क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे। जैसे कि मैं आपको एक उदाहरण दे दे रहा हूँ। उदाहरण में आप क्या लिखें, उदाहरण में आप लोग लिखें 1/2 अनुपात 1/3 अनुपात 1/4। अब ये संख्या है, इनको जब हम अनुपात समानुपात के रूप में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, आप बोलेंगे सर इसका हम एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम कितना आ जाएगा, एलसीएम हमारा 12 आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 2 का भाग देंगे, 2 का भाग किसमें 12 में देंगे, 2 6 12, 6 का ऊपर गुणा करेंगे 1 है तो 6 एकम 6, 3 का जब 12 में भाग देंगे 3 चौकू 12 तो 4 आ जाएगा। 4 का जब 12 में देंगे 4 3 12, ऊपर 1 है तो 4 3 12 यानी 3 ही आ जाएगा। अब अनुपात समानुपात कितना आ जाएगा, आप लोग बोलेंगे सर इसका अनुपात समानुपात जो है वो हमारा बनेगा ये वाला ऊपर वाला बन जाएगा हमारा, ठीक है। तो क्या बनेगा, 6 अनुपात 4 अनुपात 3, ये क्या बन जाएगा, इसका हमारा अनुपात बन जाएगा, ठीक है। चलिए यही कह रहा था, जो कह रहा था वही मैंने आपको समझा दिया, ठीक। और भी करना चाहते हो तो आप और भी कर लेना अगर आपको और करना है, जैसे कि चलो ठीक है, एक उदाहरण से आप लोग समझ जाना, ठीक है। चलिए इस तरीके से हमको क्या करना पड़ेगा, लासा लेके एलसीएम लेके उसको अनुपात समानुपात के रूप में करना पड़ेगा, ठीक है, ratio के रूप में। चलिए नेक्स्ट स्लाइड आपकी स्क्रीन पर है, फटाफट नोट डाउन करिए, नोट डाउन करिए आप लोग जल्दी से। जब दो या दो से अधिक राशि आपस में बराबर हो, समझ गए, जब दो राशि हो आपस में बराबर हो, उसका अनुपात प्राप्त करना हो तो उसके गुणांक को उलट देते हैं। समझ गए मेरी बात को, नहीं समझे? चलिए एग्जाम्पल से आपको समझाते हैं, एग्जाम्पल से आपको समझाते हैं जब समझ में आ जाएगा। जैसे कि 2a बराबर 3b बराबर 4c, ये हमें दिया हुआ है, सब बराबर है तीनों संख्याएं। अब हमें इसका जब एलसीएम निकालना होगा, यानी कि वो ratio proportion के रूप में लिखना होगा, तो हम क्या करें, उसने क्या बोला, उनकी जो संख्या होंगी उसे हम पलट देंगे। जब संख्याएं जब हम पलटेंगे, जब ए 2 2a 3a 4c जब दिया हुआ है, हम जब पलटेंगे तो क्या हो जाएगा, जब पलटेंगे तो हमारा संख्या हमेशा ऐसे हो जाएगा, इस तरीके से हो जाएगा, हमेशा इस तरीके से हो जाएगा, याद रखना। ऐसे ही हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, ऐसे ही हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। जब भी इस तरीके क्वेश्चन आए आपको ऐसे ही करना पड़ेगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब कुछ नहीं, एलसीएम ले लो, सीधी सी बात है भाई। एलसीएम 12 आ जाएगा, 2 6 12, 6 एकम 6, 3 चौको 12, 4 एकम 4, फिर बोलेंगे 4 3 12 3, तो ये क्या आ गया हमारा, ये तो हमारा ये क्या ratio proportion के रूप में आ गया, 6 अनुपात 4 अनुपात 3, ये हमारा आ गया, ठीक है। ऐसे करना पड़ेगा, जब भी आ जाए आपको ऐसे ही करना पड़ेगा, ये बात आप ध्यान रखना सभी लोग, ठीक है, जब भी आ जाए। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर आपको लेके चलते हैं।
ये रहा। अब इससे आपको थोड़ा सा समझ में आ जाएगा। कैसे आएगा, सब बराबर है, बिल्कुल कहेंगे सर बराबर है। अब क्या बोला था उसने, उनके जो गुणांक होंगे, मैं आपको एक बार फिर दिखा दूं क्या बोला था उसने, यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ। उसके गुणांक को उलट देंगे, उनकी संख्याएं होंगी उन्हें क्या कर देंगे, उलट देंगे। तो बस वही सिस्टम इसमें करेंगे आगे वाली स्लाइड में, और कुछ नहीं। जब 3/7 ए बराबर दिया हुआ है, 4/5 बी दिया हुआ है, बराबर 3/2 यानी 3/2 दिया है सी का मान, इन संख्याओं को क्या करेंगे हम, पलट देंगे और कुछ नहीं करेंगे। तो भाई चलते हैं इनको पलटते हैं। जब 7/3 है, अब वो सॉरी 3/7 है, अब 3/7 को जब उलटेंगे तो कितना आ जाएगा, आप बोलेंगे सर ये हो जाएगा, ये हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, आप कहेंगे बिल्कुल सर हो जाएगा, पलट देंगे। अब 4/5 जो पलटो कितना आ जाएगा, 4/5 को 5/4 हो जाएगा। अब जब हम 3/2 को पलटेंगे कितना आ जाएगा, 2/3 हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इसका एलसीएम ले लेंगे। भाई ले लीजिए एलसीएम, एलसीएम लेंगे कितना आ जाएगा सर, एलसीएम हमारा 12 आ जाएगा। 3 चौकू 12, 3 3 चौकू 4 आया। अब 4 का भाग क्या करेंगे, 7 में गुणा करेंगे, 7 चौकू 28, ठीक है, 7 चौकू 28 अनुपात 4 3 12, 3 बचा, 3 का गुणा क्या करेंगे, 5 में करेंगे तो 5 3 15 हो जाएगा। आगे चलेंगे, 3 चौकू 12, 4 4 दून 8 आ जाएगा, ठीक है। अब हमारा अनुपात के रूप में कैसे लिखेंगे, 28 अनुपात 15 अनुपात 8, ठीक है। ये क्या आ जाएगा, इसका अनुपात समानुपात के रूप में आ गया, आ गया बिल्कुल, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर देखते हैं। इसने क्या बोला, इसने बोला ए का 75% बराबर बी का 60%। अब कैसे करें सर, कुछ नहीं करना है। देखिए जब उसने ए का बोला है तो हम ए गुणा 75% बराबर बी गुणा, का मतलब गुणा होता है, ठीक है। चलिए यहाँ परसेंट, परसेंट से परसेंट काट दो, बोलेंगे सर बिल्कुल हम काट दे रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, अब कुछ नहीं करो, ऐसे पहाड़ा पढ़ो जिससे कि 75 और 60 दोनों कट जाए। तो हम करेंगे 15 चौकू 15 चौकू 60, 15 पना 75। तो ए, अब बी को क्या करेंगे, इधर ले आएंगे, तो ए बटे बी, इधर जो 4 है ही तो 5 ले आएंगे, 4 तो हमारा पहले से, इधर 5 ले आएंगे, तो ये हो गया। अब क्या करेंगे सर, अब ए अनुपात बी, तो 4 ये कितना है, ए का मान कितना है 4 है, बी का मान कितना है 5 है, तो 4 अनुपात 5, ठीक है। आ गया समझ में, सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट पर आपको लेके चलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर ये रहा। एक मिनट, एक मिनट, जिसको स्क्रीनशॉट करना था, जिसको भी स्क्रीनशॉट करना है स्क्रीनशॉट कर लो फटाक से, और नहीं तो आपने लिख लिया होगा, ठीक है। चलिए ये बेसिक चीजें अगर अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लोगे तो आपको काफी बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। चलिए अब जैसे कि ये है, उसने बोला ए का 0.5 और बी का 0.07 है। चलिए करते हैं इसको। तो ए गुणा 0.5 बराबर बी गुणा 0.07 है। अब हम जब पॉइंट को जब हटाएंगे तो क्या होगा, आप बोले सर जब पॉइंट को हटाओगे तो सीधी सी बात है यहाँ 0 लग जाएगा, तो ए गुणा 5 0 हो जाएगा, इधर कर देंगे बी गुणा 7 हो जाएगा। और जब ए को जब क्या करेंगे इधर ले आएंगे तो इधर ले आएंगे तो ए बटे बी 7 बटे 50 इधर आ जाएगा। तो ए और बी का मान कितना आ जाएगा, तो ए अनुपात बी का जो मान आ जाएगा, ए का मान 7 और बी का मान 50। ठीक है, ये देखिए इस तरीके से हो जाएगा। किसी भी भाई का इसमें कोई भी डाउट नहीं रहा होगा, उम्मीद यही करता हूँ। अगर आपकी फिर भी डाउट है तो प्लीज़, मैं इतना आसानी से बता रहा हूँ, इतने प्यार से बता रहा हूँ, फिर भी डाउट नहीं रहना चाहिए। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, अगर आप ये बेसिक चीज़ें नहीं सीखो तो दिक्कत आ जाएगी फिर आपको आगे। चलिए आगे देखते हैं। आगे देखिए, अब ये देखो सीधी सी बात है, इसको जब इधर लाओगे और इसको 44 को इधर ले जाओगे तो क्या करेंगे, ए अपॉन बी बराबर क्या हो जाएगा 68 अपॉन 44। 68 अपॉन 44 आ गया, तो ए का मान कितना आ गया, आप बोलेंगे ए का मान आ गया 68, अनुपात में लगा देंगे 44। ठीक है, ये आ जाएगा। तो ये भी इस तरीके से ऐसे ही करना है, कुछ है कुछ भी नहीं है, जैसा जैसा बोल रहा है वैसा वैसा मैं आपको समझा रहा हूँ। ये बेसिक चीजें आपको सीखना ही पड़ेगा और कॉपी में नोट डाउन करना पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर ये लेके चलते हैं। अब सुनिए, दो या दो से अधिक राशियों का भाग आपस में बराबर हो तो उसका अनुपात 1:1:1, यानी कि 3, 1:1 1:1, यानी ऐसे करेंगे। जब तीन राशि, जब दो या दो से अधिक राशि होंगी मतलब पी क्यू आर, अब उसने ये बोल दिया कि उनके भाग जो हैं आपस में बराबर है, तो बराबर कर लिए क्या करेंगे 1:1:1, ये क्या हो जाएगा बराबर हो जाएगा। ठीक है, चलिए स्क्रीनशॉट कर लीजिए, कॉपी नोट डाउन कर लीजिए। जब भी बोला जाए उसने आपस में भाग बराबर है तो 1:1:1 कर देंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पर लेके चलते हैं। अब इनको आप अपनी कॉपी में फटाफट नोट डाउन कर लीजिए, सभी लोग नोट डाउन करेंगे फटाफट। उम्मीद करूंगा आप लोग मेरी बात को समझ रहे होंगे। चलिए जल्दी से फटाफट करिए। अनुपात संबंधित प्रश्नों में एक निश्चित राशि और कुछ अनुपातिक राशियां दी जाती हैं, अतः उस निश्चित राशि की तुलना सी भाग, मतलब क्या करना, उस अच्छा ये है, उस निश्चित राशि की तुलना भाग देना या उसी अनुपातिक राशि से करते हैं जिसे ज्ञात करना हो उसे हम गुणा करते हैं। देखो मेरी बात ये है, कहने का मतलब इसमें एक सूत्र है वो आप लिख लीजिए, पहले मैं आपको बता देता हूँ, पहले ये लिख लीजिए फिर मैं आपको बताता हूँ। तो कुछ नहीं करना है, एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको बता दे रहा हूँ, लिखिए फटाफट, एग्जाम्पल के रूप में आप लोग लिखना। क्या बोला उसने, उसने ये बोला निश्चित राशि, तो निश्चित राशि, ठीक है, तो आप लोग भी लिखते चलना है साथ में, निश्चित निश्चित राशि अपॉन क्या है, उसी अनुपातिक, तो बोला था उसी अनुपातिक, ठीक है, उसी अनुपातिक इंटू क्या बोला है उसने, बोला जो ज्ञात करना, जो भी हमें ज्ञात करना होगा वो लिख देंगे, जो, एक मिनट, जो ज्ञात करना हो, ठीक है। चलिए अब ये सूत्र हमको रखना पड़ेगा। जैसे कि कोई संख्या बोल दे हमें, जैसे कि ये है ए अनुपात बी अनुपात सी। अब ए अनुपात बी अनुपात मान भी रख देंगे, 3 अनुपात 4 अनुपात 5, ये क्या हमारा ratio है। अब उसने ये बोल दिया कि हमें बी का मान ज्ञात करिए और जो टोटल हमारा मान मतलब जो दिया हुआ है यानी टोटल वो कितना हो जाएगा, यानी निश्चित मान कह सकते हैं, टोटल या निश्चित मान जो दिया हुआ है वो कितना है, वो हमारा है 14,400, ठीक है, 14,400। अब ये बोल दे कि बी का मान कितना है, ये पूछ ले कि बी को मान कितना मिलता है, तो सीधी सी बात निश्चित मान क्या है, टोटल मान हमारा क्या है, तो बोलेंगे सर 14,400 है, तो 14,400 है। अब टोटल जब ये 14,400, अब हम ये देखेंगे अनुपात समानुपात का टोटल कितना है, तो आप बोलेंगे 4 3 7 7 5 12, ये भी हमारा टोटल, टोटल को टोटल से मतलब दर्शाते हैं, तो ये टोटल हो गया। अब उसने क्या पूछा, बी का मान पूछा, तो बी का मान कितना है, आप बोलेंगे सर बी का मान जो है वो कितना है, 4 है। सीधी सी बात है। अब हम भाग दे देंगे, जब आप भाग दोगे तो कितना आ जाएगा, 12 का इसमें देंगे तो एक बार जाएगा, बचेगा 2, 2 जाएगा, यानी 1200 हमारा आ जाएगा, कितना, 1200। अब 1200 का क्या करेंगे, 4 में गुणा कर देंगे, 5 चौकू 48, 2 0 कर देंगे, ठीक है, तो ये आ जाएगा, ये बी का मान आ जाएगा, किसका, बी का मान। समझ गए। उसने ये बोला था अनुपात संबंधित प्रश्नों में एक निश्चित राशि दी जाए, एक निश्चित राशि हमारी कौन सी थी, 14,400 में निश्चित राशि थी। कुछ अनुपातिक राशि दी जाए, अनुपातिक राशि कुछ दी जाएगी, अनुपातिक राशि मतलब ये होती है ए अनुपात बी अनुपात सी, इनका टोटल होता है, अनुपातिक राशि हो जाती है, ठीक है। अब उस निश्चित राशि की तुलना, जो तुलना होगी भाग देना या जो भी होगा उसे अनुपातिक राशि से ही करेंगे और किसी से हम नहीं करेंगे, और जिसे ज्ञात करना हो उसे हम क्या करें, गुणा करेंगे। तो मैंने क्या करा, 4 में यानी बी का मान ज्ञात करना था तो 4 से हमने क्या गुणा किया, तो ऊपर वाली हमारी निश्चित राशि, नीचे वाली उसी अनुपातिक राशि, और ये हमारी जो हमें ज्ञात करना उससे हमने गुणा कर दिया। तो बिल्कुल हमारा ऐसे ही एग्जिट आपको लिखोगे और समझोगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपको लेके चलते हैं।
देखिए नेक्स्ट ये है 17,100 रुपए को PQR के मध्य 2:3:4 में बांटा गया। अब देखो आगे ना वही P तथा R के भागों का योग बताइए। इस बात पे थोड़ा सा गौर करना कि P तथा R का योग करना, यानी जोड़ के हमें बताना कितना होगा। तो देखिए उसने क्या बोला था, उसने बोला था कि निश्चित राशि अपॉन अनुपातिक राशि। निश्चित राशि कितनी है, आप बोले सर निश्चित राशि हमारी 17,100, ये क्या हो जाएगी निश्चित राशि। अब हमारा जो अनुपातिक राशि है वो कितनी है, वो हमारी ये है, क्या है ये हमारी क्या जाएगी PQR, तो 2 3 और 4, इनको सबको जोड़ लीजिए फटाफट, सबको 4 3 7 7 और 2 9, ये अनुपातिक राशि है। तो अनुपातिक सा निश्चित का अनुपातिक तो तुलना करेंगे। अब जो हमें निकालनी है वो हम गुणा कर देंगे। उसने बोला P तथा R, अब P तथा R, ये रहा हमारा P, ये रहा हमारा R, तो R का मान हमारा कितना 4 है, P का मान हमारा 2 है, तो 4 और 2 6, 6 क्यों है, उसने यहाँ पर बोला योग। समझ गए मेरी बात को, सब लोग समझ गए। चलिए भाग देते हैं। अब 9 का भाग जब 17 में दो कितनी बार जाएगा, 2 बार तुम्हारा जाएगा नहीं, तो हम क्या करें एक बार इसमें भाग दे देंगे, एक बार जाएगा, कितना बचेगा 9 1 कम 9, 8 7 और 1 8 बचेगा। अब हमारा 81 हो गया, तो 9 9 81, 2 0 हो जाएंगे। सीधी सी बात। 1900 का 6 में गुणा कर देंगे, 1900 का जब 6 में गुणा करोगे तो 19 छिक्का 1 14, ठीक है, ये अब 2 0 है, 2 0, सीधी सी बात हो गया। चलिए स्क्रीनशॉट करना जिसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए। और अब आपको समझ, देखो पहले था उसमें समझ में नहीं आया हुआ, लेकिन जब इसका एग्जाम्पल हमने किया तो आपको अब समझ में आ गया हुआ, ठीक है। तो ये ऊपर वाली हमारी क्या हो जाएगी निश्चित राशि, ये हमारी अनुपातिक राशि, ठीक है, और जो निकालनी है वो उससे हम गुणा कर देते हैं, ठीक है। चलिए ऐसे ही आपको सॉल्व करना जब भी एग्जाम में आ जाए। चलिए आगे चलते हैं। ए अनुपात बी अनुपात सी के अनुपात ये दिया हुआ है 3:7:9। यदि सी का भाग ए के भाग से, जब भी इस तरीके है तुलना यानी कम अधिक ज्यादा, तो क्या करते हैं अंतर करते हैं। तो ए सी का भाग ए के भाग से 54 रुपए अधिक है, तो बी का भाग याद करना। चलिए बता देते हैं, ए अनुपात बी अनुपात सी कितना कितना दिया हुआ है 3 7 9, ठीक है, ये हमें दिया हुआ है। अब उसने ये बोला है, क्या बोला इसने, ये बोला सी का भाग ए के भाग से कितना, सी का भाग ए के भाग से 54 अधिक है। तो हम ये देखेंगे सी का भाग ए के भाग से कितना कम ज्यादा है। यहां से देखिए ये कितना है? आप बोलेंगे सर हमेशा जब भी अधिक कम आ जाए सीधी सी बात अंतर करना है, ठीक है। चलिए तो कितना आ जाएगा, 6 आ जाएगा। अब हमें उसने कितने दिया है, जो हमारी निश्चित अनुपात जो निश्चित राशि है वो कितनी है, वो हमारी 54 है, 5400। अब उसने क्या बोला, सी का भाग ए के भाग से कितना अधिक था, तो हम देखेंगे यहाँ पर 6 अधिक था, तो 6 कर देंगे। अब उसने क्या बोला, उसने ये बोला कि बी का भाग ज्ञात कीजिए, बी का भाग कितना है, 7 दिया हुआ है, ठीक है, गुणा कर देंगे 7। चलिए 6 नयम 54 कितना हो जाएगा, 6 नयम 54, 7 नयम 63, 2 0, ये आ जाएगा बी का मान, ठीक है। चलिए स्क्रीनशॉट करना है स्क्रीनशॉट कर लो जिसको भी, और कॉपी में नोट डाउन, जिसको कॉपी में नोट डाउन करना है कॉपी में नोट डाउन कर लो। आगे हम आपको लेके चलते हैं, चलें। चलिए मुझे नहीं, देखो आज जो क्लास जो बेसिक है आप इसमें बोर मत होना, ठीक है। अगर इनको आप कॉपी में नोट डाउन करोगे तो ही आपको उसका बेनिफिट मिलेगा, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। चलिए अब आ गया अगला, एक धनराशि को ए अनुपात बी अनुपात सी के बीच में 5 7 6 के रूप में बांटा गया है, तो बी तथा सी के भागों का योग, अब क्या बोला उसने, योग, योग कितना है 7,800 रुपए, तो ए के भाग बी के भाग से कितना कम है, अब अंतर आ गया ना। चलिए अब करके देखते हैं फटाफट, हमें क्या टाइम लगता है, कुछ नहीं। ए अनुपात बी अनुपात सी कितना दिया हुआ है, 5 6 7, 5 7 6 दिया हुआ है, दिया हुआ है, हम कहेंगे बिल्कुल दिया हुआ है। अब इतना जब दिया हुआ है, उसने बोला बी तथा सी के भागों का योग कितना है, आप बोलेंगे सर बी तथा सी के भागों का निष्पत्ति अनुपातिक मान जो 7800 यानी 7,800 रुपए दिया हुआ है। उसने योग बोला, ये जो है ना बी तथा सी का वो योग है, तो हम यहाँ पर देखेंगे कि सर यहाँ पर कितना योग है, भाई निश्चित अनुपात का निश्चित मान का अनुपातिक मान से तो हम करेंगे तो कितना हो जाएगा, 13 हो जाएगा। अब हम 13 क्या करेंगे यहाँ पे उसका, ठीक है। चलिए अब उसने क्या बोला, उसने ये बोला ए के भाग के बी के भाग से कितना कम है, ये बताया। बताइए जल्दी सभी लोग, ए का भाग से बी के भाग, मतलब क्या पूछा, ए के भाग के बी के भाग से कितना कम है। चलिए तो पहले तो हम इसको कर देते हैं। अब उसने ये बोला है ए के भाग के बी के भाग से कितना कम है, तो बी के भाग ए के भाग के बी के भाग से, अच्छा हाँ ये देखिए बी के भाग से, अब इसमें लग गया ना का से, जब भी लग जाए तो हमें इससे करना है, तो चलिए यहाँ पे कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कितना 7, तो तिछक 78, 600। अब इसमें क्या कर देंगे, 600 का 7 में गुणा कर देंगे, तो ये कम ज़्यादा कितना हो जाएगा, हम कहेंगे सर 6 7 42, 2 0, ठीक है, ये आ जाएगा कितना, 4200 कम है, ये इसका मान आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे लेके चलते हैं आपको। अब ये है बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, किसी वस्तु का क्रय मूल्य यानी जो क्रय मूल्य मतलब सीपी, उसके विक्रय मूल्य मतलब सेलिंग प्राइस का 3/5 गुना है। तो यदि विक्रय मूल्य दिया हुआ है 15 तो क्रय मूल्य ज्ञात करना। देखो सीपी यानी क्रय मूल्य और ये हो जाएगा एसपी सेलिंग प्राइस। अब देखो उसमें मैंने क्या बोला, जब भी किसी में लगा हो उसके विक्रय मूल्य का या से लगाओ तो वो क्या हो जाएगी, हर हो जाएगी। तो हर हमारा कितना है 5, 5 ये हमारा क्या हो जाएगा, हर हो जाएगा। उसने क्या बोला, अब सीधी सी बात है, विक्रय मूल्य वो क्रय मूल्य कितना हो जाएगा 3, ठीक है, कितना हो जाएगा 3। अब हम क्या करेंगे भाई, निश्चित मान जो निश्चित राशि है, निश्चित अनुपात मान है, जब 1500 है तो निश्चित अनुपात मान का निश्चित अनुपात मान ही से तो करेंगे। तो 1500 हमारा क्या है, विक्रय मूल्य यानी कि सेलिंग प्राइस। अब सेलिंग प्राइस जब 1500 है तो यहाँ पर कितनी है, हम कहेंगे यहाँ पर 5 है। उसने बोला क्या, सीपी निकाल लेंगे क्रय मूल्य, तो 3 से कर देंगे, 5 3 15, 300। अब 300 का गुणा कर देंगे 3 में, 3 तुरका 9, ये आ जाएगा हमारा क्या, एसपी यानी कि सेलिंग प्राइस। ठीक है, कुछ भी नहीं था आपका, ठीक है, वो सॉरी सीपी मतलब कॉस्ट प्राइस। चलिए ठीक है, चलिए जल्दी स्क्रीनशॉट करना, इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए, और जिसको कॉपी में नोट डाउन करना कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। चलिए ये क्वेश्चन है, किसी विद्यालय में लड़कों की संख्या का, अब देखो किसी विद्यालय है उसमें लड़कों की संख्या कुल, कुल लग गया मतलब टोटल, टोटल ये हमारा क्या हर है। अब इसमें 17 जब हमारे टोटल हैं, यहाँ पर कर देता हूँ मैं आपको, जब हमारे यहाँ पे 8/17 है, ये हमारा क्या है, ये हमारे टोटल है, ये हमारे टोटल है। अब टोटल में टोटल हमारे 17 है, जब टोटल 17 में से 8 हमारे लड़के हैं, इसमें तो लड़कियां कितनी होंगी बताइए, इसमें कितनी लड़कियां होंगी, तो आप बोलेंगे लड़कियां हो जाएंगी इसमें 9। तो हम करेंगे लड़कों को बी से प्रेजेंट, लड़की को जी से प्रेजेंट, लड़कियां कितनी हैं बोलेंगे 9, लड़के कितने हैं 8, दोनों को जोड़ेंगे कितना है, आप बोलेंगे 17। ये हो गया हमारा 17। अब एक मिनट, यहाँ पे हो गया 17। अब उसने क्या निश्चित राशि कितनी है, निश्चित अनुपात मान राशि कितनी है, वो आप बोलेंगे 144, 144। जब निश्चित मान हमारा कितना 144 है, क्या है 144, वो भी पढ़ लीजिए। यदि विद्यालय में 144 लड़कियां हैं, जब लड़कियां हैं तो लड़कियों की तुलना लड़कियों से करेंगे, सीधी सी बात। तो 144 लड़कियां यहाँ पर कितनी है, 9 है, तो यहाँ 9 आ जाएगा। अब उसने पूछा है क्या छात्रों की कुल संख्या कितनी है, मतलब टोटल कितनी है, तो टोटल हमारे कितनी है, ये देखिए टोटल हमारे कितने 17 है, तो इंटू 17, 9 एकम 9, कितना बचा, आप बोलेंगे सर 9 एकम 9 और 5 बचेगा तो 9 6 54, और 16 का 17 में गुणा करेंगे। जब 16 का 17 में गुणा करोगे आप लोग तो कितना आ जाएगा, आप बोलेंगे 272 आ जाएगा। ये हमारा टोटल आ जाएगा, ठीक है। चलिए कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए जिसको करना है, और स्क्रीनशॉट करना है स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ठीक है। चलिए आगे लेके चलते हैं आपको। तो अच्छा, यहीं तक हमारा ये बेसिक था आज का क्लास। आज का क्लास हमारा ये बेसिक था। सभी छात्रों से उम्मीद करूंगा कि ये हमारे क्वेश्चन थे, ये जितने भी क्वेश्चन मैंने करवाए हैं इसकी स्लाइडें आपको क्या करूंगा टेलीग्राम पर अपलोड कर दूंगा, ठीक है। टेलीग्राम लिंक जो है इसी वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो सभी साथियों से उम्मीद करूंगा आज की जो हमारी बेसिक क्लास है आपको पसंद आई होगी। उम्मीद करता हूं, I hope कि आप लोग ऐसे ही अपना सपोर्ट देंगे। मैं आपसे बोल रहा हूं, एक बात मैं फिर कहना चाहूंगा, अगर आप ये इस तरीके से पढ़ते हो बेसिक, मैं फिर बता रहा हूं, आप कहीं कोई भी कोर्स परचेज मत करना मैथ के लिए। मैं फिर कह रहा हूं, अब मैं आपको रोजाना कंटिन्यू रोजाना सुबह 7 बजे क्लास मैथ की दिया करूंगा, ये मैं आप लोगों से प्रॉमिस करता हूं, ठीक है। जितना होगा, जितनी मेहनत होगी मैं आपके लिए करूंगा। बस आप लोग इतना ही करना है कि जो भी आपका साथी है जो ALP की तैयारी करना है, टेक्नीशियन की तैयारी करता है, मैथ जिस भी एग्जाम में आता होगा, मैं आपसे कह रहा हूं कि आप एक बार ratio proportion पूरा पढ़ लीजिए, अपनी कॉपी में रोज नोट डाउन करते चलना, ठीक है। पीडीएफ टेलीग्राम पर दे दूंगा, क्वेश्चन की सबकी दूंगा, टेंशन मत लेना। एक बार ratio proportion पूरा पढ़ लेना, फिर उसके बाद यूथ की बुक जो आती है, चाहे यूथ हो चाहे हमारी जो RS Agarwal जो बुक आती है ना मैथ की, RS Agarwal, भाई उसका ratio proportion पूरा ना लगा दो तो आप कहना कि सर झूठ बोल रहे थे। अगर आप नहीं लगा पाते हो तो मैं फिर कह रहा हूं, आप मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब करके चले जाना, कोई दिक्कत नहीं। आज के बाद मेरे चैनल से कोई वीडियो मत देखना। फिर बता रहा हूँ, इतनी मेहनत से बता रहा हूँ, पूरी मेहनत आप लोगों के लिए दे रहा हूँ, इसमें बस सपोर्ट आप लोगों को चाहिए, ठीक है। अगर आपको इसमें समझ में नहीं आता है, मैं अभी ratio proportion पूरा करवाने के बाद डिजिटल बोर्ड के लिए एक मुहिम चलाएंगे, ठीक है, टेंशन मत लो। अभी हमारे पास देखो लैपटॉप पेन टैब है, तो लैपटॉप पेन टैब से क्लासें चल रही हैं, तो पेन टैब से अभी मिल रही हैं। अगर आपका सपोर्ट अच्छा रहा, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है, पढ़ाना अच्छा तरीका लगता है, तो आप लोगों के डिजिटल मुहिम लगाएं, जिसमें मैं आपसे जो भी राशि आपसे बने 10 20 50 100 रुपए जो भी बने, उसमें आप लोग अपना सहयोग देना, ठीक है। मैथ आपको फ्री में पढ़ाऊंगा, और अभी मैथ की क्लासें चलेंगी, फिर रीजनिंग की भी हम देखेंगे, अगर रीजनिंग का भी हमें कुछ लगता है तो मैं बता रहा हूँ ना, रीजनिंग का भी मैं आपको बिल्कुल best free of cost YouTube पर दूंगा, कोई पेड नहीं, कोई पैसा नहीं लूंगा आप लोगों से, ठीक है। और थ्योरी के लिए आप लोग क्या करें, थ्योरी के लिए आप लोग बस यही करें कि लिंक डिस्क्रिप्शन आप लोग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना Aash ऑफिशियल। क्या करोगे, Aash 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 official आप यूट्यूब पे प्ले स्टोर पे डालना, गूगल प्ले स्टोर पे, वहाँ से उस ऐप को डाउनलोड करके बाद थ्योरी का बस ले लो, ठीक है। अगर आपको लगता है तो फाउंडेशन कोर्स भी लेना, नहीं थ्योरी तो ITI पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। चलिए, तो ITI के यूट्यूब पे कोई भी नहीं पढ़ाता क्योंकि एनिमेशन जो होते हैं ना वो कॉपीराइट स्ट्राइक चले जाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ मेरी बात तो समझ चुके होंगे। और आज की जो क्लास है आप लोग कॉपी में नोट डाउन कर लेना और शेयर जरूर कर देना, ठीक है। और क्लास कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताना। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।